हेलो बच्चों, वेरी वेरी गुड इवनिंग। आप सबको पता है कि शाम सात बजे से इस समय हाई स्कूल का नया बैच चल रहा है, अप्रैल दो हज़ार बाईस से, है ना? तो आज आपका अध्याय बारह होगा, चैप्टर नंबर बारह। देखो बच्चों, पहला अध्याय में हमने 1.2 तक खत्म कर दिया। उसके बाद मैंने कहा था कि आपको चैप्टर 10 के ऊपर के जो चैप्टर हैं, चैप्टर 11, 12, 13, 14, 15, इनको पहले करवा देंगे, फिर हम शुरू से पढ़ाएंगे। ऐसा करने का बहुत बड़ा कारण है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं और इनको समझना जब आपका माइंड फ्रेश है स्टार्टिंग में ज़्यादा आसान होगा। चैप्टर का नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। स्क्रीन पर आप देख रहे हो ना, चैप्टर नंबर बारह, कक्षा दस एनसीईआरटी। चलिए सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। जैसा चैप्टर का नाम है कि वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, यानी इसमें कुल मिला के हम जो लोग पढ़ेंगे वो सर्कल पर आधारित सब कुछ कहानी पढ़ने वाले हैं। तो पहले सर्कल का बेसिक कॉन्सेप्ट इंट्रोडक्शन के रूप में आप देख लीजिए, उसके बाद फिर हम अभ्यास के क्वेश्चन पे चलेंगे, ठीक है, ईमानदारी से। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। स्क्रीन पर बच्चों आपको देखिए कुछ दिख रहा है जिसे कहते हैं वृत्त यानी सर्कल। अब इसके कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, अंग हैं, जिन्हें हम यहाँ पर सीखेंगे। और जैसा सबसे पहला आप देख रहे हो डायमीटर। याद रहे ये क्लास हिंदी मीडियम होगी, ऐसा नहीं कि सब इंग्लिश में होगा, लेकिन हिंदी इंग्लिश मिला के होगा क्योंकि इसमें सीबीएसई और दिल्ली बोर्ड के बच्चे भी होते हैं, है ना। तो डायमीटर को क्या बोलते हैं भैया? डायमीटर को बोलते हैं बाबू व्यास। ये व्यास क्या होता है? कोई भी जो सर्कल होता है ना, उसके बीचों बीच में एक सेंटर होता है जिसे केंद्र बोलते हैं। हम्म और जो ये चारों तरफ आप देख रहे हो ना, इसे परिधि बोलते हैं, सर्कमफ्रेंस, ठीक है। ये जो पथ आप देख रहे हो जहां हमारा पेन चल रहा है, ये सर्कमफ्रेंस है, परिधि जिसे बोलते हैं, पूरा चारों तरफ। तो अगर कोई लाइन इस केंद्र को टच करते हुए, ऐसे टच करते हुए इस परिधि को इस तरफ से उस तरफ तक मिलाती है, यानी एक छोर से दूसरे छोर तक कनेक्ट करती है, तो वो लाइन डायमीटर यानी व्यास कहलाती है, ठीक है। और इस जो सेंटर का वाला पार्ट है बीच में ओ, इससे जो भी रेखा यहां पर आके टच करती है, यानी परिधि पर टच करती है, क्या बोला मैंने, कुछ समझ में आया? परिधि से सेंटर को जो रेखा टच करती है, चाहे वो किसी भी दिशा में, चाहे वो इसको ले लो, मान लो इसको क्यू मान लिया तो ओ क्यू या ओ बी या ओ ए, या इधर को एक मिला लो सी मान लो ओ सी, ये सभी रेडियस यानी त्रिज्याएं कहलाती हैं, ठीक है, याद रखना। हम्म तो यहां से एक आपको पॉइंट मिल रहा होगा कि ए बी इतनी बड़ी रेखा है, हमने कहा कि ओ ए और ओ बी त्रिज्या है, यानी आधा आधा बट रहा है ना, बट रहा है ना, तो हम कह सकते हैं जो व्यास होता बाबू वो त्रिज्या का क्या होता, दूना होता है। अगर व्यास यानी डायमीटर को डी से डिनोट करें, त्रिज्या को आर से, तो डी इक्वल होता है टू आर, यानी व्यास बराबर दो गुणे त्रिज्या, ये होता है, ठीक है।
क्लियर? अगला पॉइंट है एरिया ऑफ सर्कल, यानी वृत्त का क्षेत्रफल। ध्यान देना, मैं हिंदी में भी बता रहा हूं, घबराना नहीं कि इंग्लिश में लिखा है, ठीक है। और जो नाम के लिए परेशान है बच्चे, उनसे निवेदन है बेटा पढ़ाई पे ध्यान दो, सिर्फ नाम नहीं बोलेंगे, ठीक है। रोज क्लास में जुड़ोगे, लास्ट में सबका नाम बोलेंगे। चुपचाप पढ़ाई करो, पढ़ना है तो नहीं भाग जाओ यहाँ से, बस अब यही बोलूंगा। ईमानदारी से पढ़ लो, जिंदगी में कुछ कर लो, मेरा नाम लो, मेरा नाम लो, उसमें कुछ मिलता नहीं है। हाँ, कमेंट में हाँ भाई फलाने जुड़ गए हैं, हाँ फलानियों पढ़ रही है, मैं पढ़ रही तो पढ़ रही ना, पढ़ो ना। चलो, वृत्त का क्षेत्रफल हमने आपको बताया था कि किसी भी आकृति का, यानी किसी भी बंद आकृति का जो घेरा हुआ उसके अंदर का संपूर्ण पार्ट होता है वही उसका क्षेत्रफल होता है। जैसे अगर हम दिखाने के लिए एक सर्कल और बना दिए आपको, तो इसके अंदर ये जो जगह है, स्पेस है, ये जितना भी ना, ये इसका क्या है, एरिया है। जैसे हम कमरे में हैं, कमरे में चारों तरफ दीवारें हैं, तो कमरे में जो जगह है जहाँ पर हमारा बेडरूम, ओ सॉरी बेड है, टेबल है, कुर्सी है, मेज है, गैस है, सिलेंडर है, जूता चप्पल लोटा टठिया जो रखा है, वो सब कमरे के एरिया में ही रखा है, समझ रहे हो ना। तो वैसे वृत्त में क्या होगा, इसके द्वारा जितना घेरा गया संपूर्ण क्षेत्रफल है वो क्या होता है वृत्त का, सॉरी जितनी जगह होती है वृत्त का क्षेत्रफल होता है। तो इसमें कुल मिला के आपको ज्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ फार्मूला रख लेना है, pi r square, pi r square, r मतलब त्रिज्या, त्रिज्या का स्क्वायर कर देते हैं बस। इससे ज्यादा आपको इसमें कुछ समझना ही नहीं है, बस आपको वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र याद रखना बस। अगला है सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल, यानी वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि, हिंदी में इसको परिधि बोलते हैं, याद रखना, ठीक है, सर्कमफ्रेंस को परिधि बोलते हैं। ये क्या होता है, इसको कहीं भी अगर आपको निकालना है तो टू पाई आर इसका फार्मूला होता है, यानी आर को पाई के साथ मिला के दोगुना कर दें, ठीक है। यानी ये जो चारों तरफ, ऐसे समझ लो कि कोई बंदा अगर ए पर खड़ा है और ए से चलता हुआ वैसे ऐसे गया, ऐसे ऐसे गया, ऐसे ऐसे बी पर पहुंचा, फिर चलता हुआ चलता हुआ चलता हुआ फिर से ए पर आ गया, तो वो जितना दूरी तय किया उसका मतलब क्या है, वृत्त की परिधि। समझ में आया? समझते चलिए, इंट्रोडक्शन पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये सिर्फ हाई स्कूल कक्षा दस के लिए नहीं, ये सब के लिए है। अगर आप टेट की तैयारी कर रहे हैं, सीटेट की कर रहे हैं, एसएससी बैंक रेलवे कुछ भी कर रहे हो, आप बीटेक एमटेक कुछ भी कर रहे हो, ये इंट्रोडक्शन पार्ट सब में वही होता है। ऐसा नहीं है कि बीटेक वालों में जो वृत्त की त्रिज्या होती है वो व्यास की नानी होती है, नानी मौसी नहीं होती है, उसमें भी व्यास की आधी ही होती है त्रिज्या, दूना नहीं होता है, समझ रहे हो ना? हम्म एसएससी सीजीएल वाले अगर स्टूडेंट इस क्लास को पढ़ेंगे तो उनके क्लास में भी वृत्त में जो परिधि है वो इसी रेखा को बोलेंगे। ऐसा नहीं है कि एसएससी वालों में त्रिज्या को परिधि बोलेंगे। जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट है मैथ में, हर जगह हर सिचुएशन में ईमानदार और वफादार होता है, कभी बदलता नहीं है। इसलिए सबके लिए क्लास है, कभी चेंज नहीं होने वाला, ठीक है। चलिए ये हो गया। अब क्या करना है?
इतना तो आप लिख लीजिए। अब हम एक दूसरे सेक्टर में चलेंगे, इसमें एक दूसरा डिपार्टमेंट कुछ नया दिखाएंगे। जल्दी लिखिए, मैं छुप जाता हूं। चलो स्क्रीनशॉट ले लीजिए बहुत जल्दी, फास्ट। और हाँ, इनके अगले पार्ट्स और अन्य वीडियोज के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए। अगर आप यूट्यूब पर देख पा रहे हैं PVR Study के चैनल पर तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करिए, उसमें लिंक दी है। देखिए अगला है एरियाज ऑफ सेक्टर। सेक्टर तो आपने सुना होगा, कहते हैं भाई फलाने सेक्टर में रहते हैं, हम्म, सेक्टर ए में रहते हैं, सेक्टर बी में। सेक्टर मतलब होता है एक प्रकार एक पार्ट, जैसे कोई बड़ा एरिया है उसको सेक्टर में बांट देते हैं, कहते हैं भाग भाग में, है ना। तो वृत्त के जो भाग होते हैं उनको समझते हैं कैसे। आ, अब इनकी कहानी खत्म होती है। अब यहाँ पर समझो, देखो ध्यान से देखना, हाँ देखना मगर प्यार से, और इतना ही प्यार से देखना कि क्लास भी समझ में आती रहे, नहीं तो प्यार होता रहे। हाँ ये ऐसे, ये क्या है, अभी सर्कल के दो पार्ट हो गए, एक पार्ट तो ये हो गया जो इसके, इसके अंदर का है, एक बाहर वाला है। हम्म तो भैया बाबू इसको क्या बोलते हैं, माइनर सेक्टर बोलते हैं, माइनर सेक्टर। हिंदी में इसको बोलते हैं लघु भाग, ठीक है। हिंदी वाले जान लो बहुत करे, परेशान होते हैं वो, ये तो बड़ा इंग्लिश बोल रहा है मास्टर बाज। लघु भाग बोलते हैं, घा घा पार घातक घमला, हाँ? लघु भाग। इसको बोलते हैं मेजर पार्ट, मेजर सेक्टर, हाँ? जिसे दीर्घ, ए भाई रुक जा, लिपो पोतो लेकिन लिखो सही, दीर्घ भाग बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। अब साथियों इन पर आधारित क्वेश्चन आते हैं, तो इनकी गुणा गणित कुंडली तो हमें खंगालनी पड़ेगी ही। चलिए देख लेते हैं आ, इसमें क्या पढ़ना है। हाँ पहले तो एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, यही ना टॉपिक पॉइंट यही था। तो इसमें एरिया ऑफ सेक्टर है ना, पहले माइनर और मेजर दोनों का अलग अलग निकालते हैं। आ, कैमरा डिस्चार्ज, एक मिनट, चलिए देखिए एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, ध्यान दीजिए, इंग्लिश वाले लिख लेंगे area of minor sector, Hindi वाले लिख लेंगे लघु भाग का क्षेत्रफल। देखो लघु भाग का मतलब ये सिर्फ इतने पार्ट की बात हो रही है जितना आपको दिख रहा है। हुँ? अगर ये एंगल थीटा है समझना, तो भैया हो आपने सुना होगा, कहते हैं ना आ, हमने कैमरा लिया वो 360 घूम जाता है। 360 घूमने का मतलब हमारी खोपड़ी इधर है तो हम ऐसे घूमे, फिर ऐसे घूमे, फिर ऐसे घूमे और फिर वहीं आ गए। इसका मतलब 360 घूमना होता है। तो ये 360 है ना पूरा पूरा, है ना। और अगर इसमें से थीटा निकल गया तो बाबू भैया हो ये इतना टोटल क्या बनेगा आपका, 360 माइनस थीटा क्या बनेगा, 360 माइनस थीटा बनेगा ना, बनेगा ना। समझो फिर फिर माइनर जो सेक्टर है ना उसका एरिया निकालेंगे तो क्या होगा, इसमें से थीटा लेंगे।
और टोटल कितना था 360 इंटू इसका जो क्षेत्रफल होता है वृत्त का, उससे गुणा कर देंगे पाई आर स्क्वायर. ये हो गया आपका लघु भाग का क्षेत्रफल या माइनर पार्ट का एरिया। ओके, अगला भी हिंदी में ही लिख देते हैं, इंग्लिश वाले लिख लेंगे सुन के। दीर्घ भाग का क्षेत्रफल, ये इंग्लिश में हो गया, हिंदी में इंग्लिश वाले लिख लेंगे एरिया ऑफ मेजर सेक्टर। इस टाइटल को इंग्लिश में लिख लो, area of major sector. Okay, इसमें भी वैसे कोण को लेंगे, 360 माइनस थीटा है अपान टोटल 360 था इंटू जो वृत्त का क्षेत्रफल है उससे गुणा कर देंगे। ये हो गया आपका भैया। आज हम बात करेंगे मेजर सेक्टर और माइनर सेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक प्रकार से इन्हें लिखने का तरीका क्या है। देखिए समझिए, मैं बताता हूँ इन्हें लिखने का तरीका क्या है। आ, साथ ही मेरे मेजर सेक्टर को दीर्घ भाग और माइनर सेक्टर को लघु भाग बोलते हैं, ये मैं आपको पीछे बता चुका हूँ, है ना, ये आप जानते हो। तो इसमें एक चीज आप और समझ लीजिए, अगर ये इसका सेंटर है, ये आपने देखा था ना, ये मैंने इसका क्या किया, एक पार्ट बना दिया, एक भाग बना दिया। तो आप देखिए ये छोटा वाला भाग है इस पूरे सर्कल का, ये बड़ा वाला ना, थोड़ा सा अंतर बहुत कम लग रहा होगा लेकिन छोटा बड़ा लग रहा है आपको। तो ये जो है बाबू बड़ा वाला, इसे बोलते हैं मेजर सेक्टर, जिसे हिंदी में दीर्घ भाग बोलते हैं, ये दीर्घ भाग, ठीक है। और इसे बोलते हैं माइनर सेक्टर, माइनर सेक्टर जिसे लघु भाग बोलते हैं। लिखने में समस्या हो तो ऐसे लघु भाग, ठीक है। समझ लीजिए अभी चैप्टर में इनका बहुत योगदान है, काम लगेगा, याद रखिएगा इनको, बहुत अच्छे समझ लीजिए। तो अगर हमें दीर्घ भाग या लघु भाग को दिखाना है, किसी को रिप्रेजेंट करना है, तो इन्हें पढ़ेंगे कैसे? जैसे त्रिभुज अगर होता है, कोई बना है, तो हम कहते हैं कि मान लो यहाँ ए बी सी है, तो हम कहते हैं त्रिभुज ए बी सी में, सुने हो ना, ऐसे पढ़ते हैं ना इसको। तो वैसे इसको कैसे पढ़ेंगे? अब अगर हमें मेजर सेक्टर बोलना तो ये थोड़ी बोलेंगे ए बी और माइनर सेक्टर को भी ए बी, नहीं। इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर कहीं कोई एक पॉइंट लेते हैं, मान लो हमने इसको एफ ले लिया, ठीक है, और इसका नाम सेंटर है तो इस पे ओ लिख सकते हैं कुछ भी। अब अगर हमें मेजर सेक्टर को दिखाना है, दीर्घ चाप को अगर पढ़ना है, ठीक है, दीर्घ चाप इसे बोल सकते हो या फिर दीर्घ भाग भी बोल सकते हो, तो इसे क्या दिखाएंगे पता है? दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर को दिखाने के लिए हम ऐसे पढ़ेंगे, कैसे? ओ ए एफ वी, ऐसे ओ ए एफ वी। फिर से सुनो कैसे पढ़ेंगे, ओ ए एफ वी, ठीक है। तो दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर को पढ़ेंगे ओ ए एफ वी।
समझ गए ना ये चीज? हाँ, अगर कहीं भी इनका यूज करना है तो आप ऐसे बोलोगे मेजर सेक्टर या दीर्घ भाग ओ ए एफ बी में, फिर जो करना है करोगे, जैसे त्रिभुज में था। क्लियर? चलिए इसी तरह से साथ ही मेरे अगर हम माइनर सेक्टर की बात करें नीचे लघु भाग वाले में, तो उसमें भी कुछ कहानी ऐसे ही रहेगी, बस आप समझ लो थोड़ा सा। इसमें देखो ए ओ बी तो पढ़ नहीं दोगे, यहाँ हमें इसको पूरा लेके चलना है, तो इसमें भी हमें कोई एक पॉइंट लेना होगा, जैसे ई ले लिया, ठीक है। अब इसे कैसे पढ़ोगे सुनो, इसे हम बोलेंगे माइनर सेक्टर यानी लघु भाग, क्या लघु भाग? ए ओ ई बी, कैसे बोलोगे? ऐसे कुछ बोलेंगे ना, ए ओ ई बी नहीं, ओ ए ई बी, एक तरफ से पढ़ोगे ना, एक तरफ से ओ ए ई बी, ऐसे ओ ए ई बी, यानी जो लघु भाग या आ, माइनर अगर सेक्टर की बात करें तो वो इसमें होगा ओ ए ई बी। समझ गए? अभी तक हमने सीखा कि दीर्घ भाग यानी मेजर सेक्टर, दोनों को एक ही नाम है, दीर्घ भाग या मेजर सेक्टर, ये हिंदी में इंग्लिश में बस इतना अंतर है। लघु भाग या माइनर सेक्टर, इनको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे किसी को बताएंगे, लिखेंगे, ये सीख लिया, ठीक है, क्लियर। अब आगे देखिए, अगला इसमें जो पॉइंट है वो है length of arc of minor sector. Length of arc of minor sector यानी जो माइनर सेक्टर है, माइनर चाप जिसे बोलते हैं, आप कह सकते हो लघु चाप, इसकी जो है वो लेंथ कैसे निकालेंगे ये देखेंगे, ठीक है। तो हेडिंग डालिए आप लोग, लेंथ का मतलब लंबाई। जो लोग हिंदी मीडियम वाले हैं परेशान हैं, वो ऐसे भी लिख सकते हैं कि लघु चाप की लंबाई बराबर, लघु चाप की लंबाई बराबर, लिखिए लघु चाप की लंबाई बराबर। तो लघु चाप कौन सा है? ओ ए ई बी ना, इसी की लंबाई निकालना है। इस पर अभी पिछले वाले इंट्रोडक्शन में बताया था कि इस पर एंगल क्या बन रहा है, थीटा। कितना बना थीटा। तो टोटल तो 360 होगा ना, तो जो ऊपर वाला एंगल बनेगा बाबू, ये जो बनेगा आपका 360 माइनस थीटा बनेगा, जानते हो ना ऊपर अगर ये थीटा होगा 360 माइनस थीटा होगा, तो अगर हमें इसकी लेंथ निकालनी है तो क्या करेंगे, थीटा अपान 360, ये 360 वो है जो टोटल पार्ट का हिस्सा है, इनटू इसकी परिधि जो होती है टोटल उससे मल्टीपल कर देते हैं टू पाई आर।
समझ गए ना? ये है लघु चाप की लंबाई। क्या है? लघु चाप की लंबाई, जिसे इंग्लिश वाले लिख लेंगे length of arc of minor sector, length of arc, arc A R C, arc मतलब चाप, length of arc of minor sector. Okay, ये डन हो गया। वृत्त की परिधि टू पाई आर है, जिसे इंग्लिश में सर्कमफ्रेंस बोलते हैं। इसी तरह लिखोगे दीर्घ चाप, दीर्घ चाप की लंबाई, इंग्लिश वाले लिख लेंगे length of arc of major sector, इसी को इंग्लिश में लिख लो length of arc of major sector. क्या लिखोगे बेटा बाबू? इसके लिए एंगल थीटा नहीं है, 360 माइनस थीटा है, याद रखना, ठीक है। छोटे वाले के लिए थीटा था कोण, बड़े वाले भाग के लिए 360 माइनस थीटा था। हम्म, 360 से भाग करोगे क्योंकि टोटल 360 है, और इंटू टू पाई आर कर दो जो परिधि है, बस हो गया। समझ में आया? ये छोटे छोटे चीजें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फार्मूले अभी आगे लगेंगे, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए। अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो PVR study इलाहाबाद चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल्कुल फ्री देखते रहें। अगर PVR study ऐप में देख रहे हैं तो आप बड़े भाग्यशाली हैं क्योंकि आपको पूरा फुल पैकेज मिला होगा और अलग से सपोर्ट भी मिला होगा। ईमानदारी से पढ़ें, पूरे 100% मार्क्स हासिल करें। आगे बढ़ें, चलिए अब इसमें कुछ और चीजें देखेंगे। आ, जैसे आप टाइटल डालिए area of segment, area of segment यानी जो इनके भाग हैं दो प्रकार के, उनके क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। जैसे ये आप माइनर मेजर काफी देर से सुन रहे हो तो हेडिंग लिखिए। देखिए इनका एरिया निकालने के लिए कैसे करेंगे, ध्यान दीजिए, थोड़ा समझने की कोशिश करिए बच्चों। एरिया ऑफ सेगमेंट, इसको हिंदी में भी लिख रहा हूँ, एरिया ऑफ सेगमेंट लो आप लोग हिंदी में लिख सकते हो कि इनके भागों के क्षेत्रफल। हम्म, नीचे लिखोगे लघु चाप का क्षेत्रफल, लघु चाप का क्षेत्रफल हिंदी में, इंग्लिश में लिखोगे एरिया ऑफ माइनर सेक्टर। देखिए समझिए, अभी आपने देखा ये कुछ ऐसे बना था, ऐसे ही कुछ बना था ना। हम्म, अब यहाँ पर एक ओ पॉइंट था, ये आपका माइनर सेक्टर है या माइनर आर्क है, ये आपका मेजर है आर्क ना। तो साथ ही मेरे अगर इसका एरिया निकालना है या इसका एरिया निकालना है तो हम एक काम कर सकते हैं, वो क्या, इसको एक ऐसे खींच के एक ट्रायंगल बना सकते हैं बीच में। अब समझो, एरिया ऑफ माइनर सेक्टर या माइनर सेगमेंट, अगर हमें ओ ए ई बी का एरिया निकालना है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पहले इसका एंगल लिखेंगे, इसका एंगल कितना थीटा अभी आपने देखा था, और अगर ये थीटा है तो टोटल 360 होता है, तो जो बच रहा है वो 360 माइनस थीटा होगा, ये आपको भी पता है, मालूम है। तो ये हो जाएगा बेटा आपका थीटा अपान टोटल जितना एंगल होता है 360 इंटू क्या लिखोगे, पाई आर स्क्वायर ना, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर ना, ये आप अच्छे से जान रहे हो, टोटल सबका, ठीक है। लेकिन समझिए इसमें से हम ओ ए बी का क्षेत्रफल निकाल देंगे, ओ ए बी घटा देंगे, समझो टोटल में से क्या करेंगे, यानी इसका जो क्षेत्रफल है इसमें से जब ओ ए बी इतना घटा देंगे तो जो बचेगा वो इतना बचेगा, ठीक है। माइनस आप लिख लो ओ ए बी का एरिया या फिर एरिया ऑफ, एरिया ऑफ त्रिभुज ओ ए बी, ठीक है, लिख लो ओ ए बी, ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। इसी तरह नीचे लिखो एरिया ऑफ मेजर सेक्टर यानी दीर्घ चाप का क्षेत्रफल, नीचे लिखिए एरिया ऑफ मेजर सेक्टर लिख लीजिए। इसमें भी बिल्कुल सेम वैसे हो जाएगा, इंग्लिश वाले लिख लेंगे दीर्घ चाप का क्षेत्रफल। देखो बाबू समझो, यहाँ पर थीटा लिखोगे क्या? नहीं, क्योंकि यहाँ एंगल थीटा था, यहाँ थ्री बड़े वाले के लिए 360 माइनस थीटा है, तो ये 360 माइनस थीटा अपान टोटल कितना 360, क्लियर। अब क्या इसका क्षेत्रफल यानी पाई आर स्क्वायर और माइनस घटाओगे कौन सा, कौन सा सब्ट्रैक्ट करोगे इसके लिए, हम्म, इसमें कुछ आपको अलग समझना पड़ेगा, इसमें ये सब करने की कोई जरूरत ही नहीं है, ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें बड़े वाले एरिया का क्षेत्रफल निकालना है, तो इसके लिए हम इसको ये भी कर सकते हैं, जो वृत्त है ना, टोटल वृत्त का जितना एरिया होता है आप उसे लिख लो, टोटल एरिया यानी पाई आर स्क्वायर माइनस इसमें से घटा दो कौन सा, सेगमेंट ए ई बी, ठीक है, समझ रहे हो, सेगमेंट ए ई बी, बस हो गया, ये हो गया इसका ए ई बी, मतलब टोटल में से ये इतना घटा दिया जो उसका था भाग, बस निकल गया। तो ये आपके कुछ पॉइंट थे। इसके अलावा एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसका भी काम लगेगा, ये भी लिख लीजिए। हम्म, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है जानते हो? ये तो भाई सिंपल सी बात है, सबको पता होगा। एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, नीचे लिखिए फटाफट, नीचे लिखिए, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर आ, बना देता हूँ फिगर एक, लिख लीजिए इसको, फिगर अलग तरीके से बना लीजिए रिप्रेजेंट करने के लिए। देखिए ये सब बहुत छोटी चीजें हैं लेकिन आपको आनी चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा रिपीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो बाबू ये क्या हो जाएगा, under root three upon four और ए का स्क्वायर यानी भुजा स्क्वायर ये होता है, आप जानते हो। नीचे लिख लो एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ये राइट ट्रायंगल का area one upon two into B into H होता है, ये आप सभी जानते हो बहुत पहले से, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हाँ, यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट समझने वाला ये है, दिख रहा है ना आपको, ये एक जीवा है यानी कॉर्ड है ना, और ओसी क्या है, इस पे एक लंब है, परपेंडिकुलर लाइन है जो सेंटर से आ रही है। तो याद रखिएगा, अगर किसी भी वृत्त में केंद्र से जीवा पर कोई लंब डाला जा रहा है तो वो उस जीवा को दो बराबर बराबर पार्ट में डिवाइड करता है। हम्म, किसी भी वृत्त में अगर केंद्र से जीवा पर कोई लंब डाला जा रहा है तो वो लंब उस जीवा को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांटता है। जैसे अगर एग्जांपल के लिए हम मान लें कि ये लाइन पूरी बड़की वाली जो है ना भैया, अगर ये पूरा का पूरा आपका चार सेंटीमीटर था तो दो ये हो जाएगा, दो ये हो जाएगा, ठीक है। बच्चों कक्षा दस के एनसीईआरटी गणित प्रश्नावली ट्वेल्व दशमलव वन आज शुरू हो चुका है, जिसका नाम है वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। आज हम क्वेश्चन आपको नहीं दिखा रहे हैं, क्वेश्चन मुंह से बोल रहे हैं, सुन लीजिए और लिख लीजिए। अगर आप हाई स्कूल में हैं तो क्वेश्चन ध्यान से सुनिए, मैं आराम से बोल रहा हूं। लिखिए, क्वेश्चन नंबर पहला है, दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर हैं। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि यानी सर्कमफ्रेंस इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। मतलब समझ रहे हो, सुनो, दो सर्कल दिए गए हैं और उनके रेडियस भी दिए गए हैं, समझ रहे हो, टू सर्कल दिए हैं, इनके रेडियस भी दिए गए हैं और रेडियस इनके अलग अलग हैं। यहाँ पर आपको थोड़े से समझना है, इसका जो है अब मान लो आर वन है रेडियस जो कि 9 सेंटीमीटर है बाबू, ठीक है। दूसरा वाला जो है आपका ये थोड़ा बड़ा है, ये सर्कल आपको क्या करना, थोड़ा बड़ा बनाना है, इसे थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, सेकंड वाला तो ये थोड़ा बड़ा है उससे, इसका मान लो are to है तो ये 19 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि एक तीसरा सर्कल है, ठीक है, ये वृत्त है, गोला गोला आपको बनाना है, हम अंडा बना दे रहे हैं, आलू बना रहे हैं, वो अलग बात है, ठीक है। सुनो, तीसरा है, इसका आपको रेडियस निकालना बाबू, ये आर थ्री, ये हमें नहीं पता है, ठीक है, ये निकालना है। कह रहा है कितना होगा, ये आपको ज्ञात करना है। लेकिन जितना इसकी परिधि है, इसकी परिधि यानी सर्कमफ्रेंस है, दोनों को जोड़ करके जो परिधि बनती है वो इसके बराबर है, ऐसा कुछ कह रहा है। क्वेश्चन एक बार फिर से सुन लीजिए, कह रहा है दो वृत्तों की त्रिज्याएं, त्रिज्याएं का मतलब रेडियस, ठीक है, क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। उस वृत्त का मतलब इस वृत्त का, जिसका आ, हाँ जिसकी परिधि परिधि मतलब सरकमफ्रेंस इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। कह रहा है कि इन दो वृत्त तो दिए, इनकी त्रिज्याएँ दी गई हैं, हमें तीसरे वृत्त का त्रिज्या बताओ, लेकिन इन दोनों वृत्तों का इससे रिलेशन इतना है कि इनकी दोनों की परिधियों का योग इसकी परिधि के बराबर है। ठीक है, चलिए लिखते हैं जो जो दिया है, लिखिए फटाफट। सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल लिखिए, circumference of circle English medium वाले लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर, ये सूत्र होता है, आप सबको पता है, होता है ना। हम्म चूंकि हमें टू सर्कल के बारे में पहले से ऑलरेडी दिया है कि इनका जो सम है वो तीसरे के बराबर है, ये तो डिफॉल्ट फार्मूला है, तो हम इसी का यूज करेंगे। टू पाई और पहले वृत्त के लिए R one plus two pi दूसरे वृत्त के लिए R two equal to pi तीसरे वृत्त के लिए आर थ्री। इस फार्मूले में हमने क्या किया, इन तीनों सर्कल को अरेंज कर लिया, यानी हमने तीनों वृत्तों की परिधि का यहाँ पर हिसाब कर दिया। वैसे नॉर्मल वृत्त की परिधि का सूत्र ये होता है सर्कमफ्रेंस का, क्योंकि हमारे पास जो आर है वो अलग अलग है, R one R two R three, ये हो गया। इसमें से देखो बाबू आप एक टू पाई कॉमन ले सकते हो, तो R one plus R two बचेगा इन दोनों में, समझ रहे हो। इसमें देखो इसे हम two pi into R three कर सकते हैं, तो यहाँ से टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जाएगा, R one plus R two equal R three बचेगा। ये आपका फार्मूला बन गया एक प्रकार से आंसर लाने के लिए। आर वन और are to का मान आपको दिया है, आर वन का मान नौ दिया है बाबू, are to का मान उन्नीस दिया है, इक्वल आर थ्री, जोड़ोगे अट्ठाईस आएगा इक्वल आर थ्री, ये आपका आंसर आ गया ट्वेंटी एट सेंटीमीटर। ठीक है, आप कह सकते हो ये हो गया ट्वेंटी एट सेंटीमीटर आंसर। किसी को कोई डाउट है तो बता दीजिए निसंकोच। सेकेंड क्वेश्चन जल्दी करिए। देखो बच्चों आप ध्यान से क्वेश्चन देखो भैया, तभी मजा आएगा, नहीं मजा नहीं आएगा। क्वेश्चन मैं बोल दे रहा हूं, आप सुन लीजिए, हाई स्कूल में पहुंचे हो ना। चलिए सेक नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। अगला, कक्षा दस की एनसीईआरटी किताब है, याद रखना, एनसीईआरटी में मिलाओगे तो डायरेक्ट मिलेगा सेम टू सेम, चाहे हिंदी मीडियम से हो या इंग्लिश मीडियम, सब में मिलेगा। कह रहा दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर हैं, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। इंग्लिश में भी सुन लो, इंग्लिश में सुनो, the radius of two circles are eight centimetre and six centimetre respectively. Find the radius of the circle having area equal to the sum of areas of two circles.
फिर से, the radius of two circle are 8 centimetre and 6 centimetre respectively, find the radius of circle having area equal to the sum of the areas of the two circles. चलिए देखते हैं, ये भी सेम ऐसे है, इसमें भी तीन सर्कल का काम लगेगा। क्वेश्चन आप सुन लिए हो, अब सोल्यूशन पे आ जाओ। देखिए बच्चों, आप सबको पता है कि इस तरह से दो सर्कल दिए गए हैं जिनके क्षेत्रफलों का जो योगफल है वो तीसरे के क्या है, बराबर है ना। और तीसरे वाले का क्या पूछ रहा है, तीसरे वाले जो वृत्त है उसकी त्रिज्या यानी रेडियस फाइंड करनी है। चलिए बहुत आसान है, लिखिए एरिया ऑफ सर्कल, हिंदी में लिखिए वृत्त का क्षेत्रफल बराबर, वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, पाई आर का स्क्वायर। ये आप सबको पता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में बोला हूं। हमारे पास टू अलग अलग सर्कल हैं, ठीक है, तो आर हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट है, तो ये पाई आर वन का स्क्वायर और प्लस पाई are to का स्क्वायर इक्वल, इनका जो सम है वो थर्ड वाले सर्कल के योग के बराबर है, ऐसा क्वेश्चन में कहा गया है। तो तीसरे वाले का क्या है, आर थ्री, ये क्लियर है। इसमें पाई कॉमन ले लोगे तो आर वन का स्क्वायर और are to का स्क्वायर इक्वल आर थ्री का स्क्वायर, ठीक है, डन। भैया ये पाई को कहाँ गायब कर दिया अभी पहले ही? नहीं, पहले मत गायब करो, अन्याय हो जाएगा। हाँ, ये अब पाई से पाई खत्म कर सकते हो, तो आपका आर वन स्क्वायर प्लस ये are to का स्क्वायर इक्वल आर थ्री का स्क्वायर ये हो सकता है। यहां से समझो, आर वन आर टू और आर थ्री के मान आपको दिए गए हैं। अभी अभी क्वेश्चन में कह रहा था कि एट सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर ये दिए गए हैं, तो ये छह था, ये क्या था, आठ था, दिया गया ना, तो रख दो भैया ये छह का स्क्वायर और ये आठ का स्क्वायर इक्वल ये आर थ्री का स्क्वायर आएगा, ये छत्तीस प्लस चौसठ इक्वल आर थ्री का स्क्वायर, ये हो जाएगा हंड्रेड इक्वल आर थ्री का स्क्वायर। फाइनल में दस आ जाएगा आर थ्री, ठीक है, कितना आ जाएगा, टेन सेंटीमीटर। इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई एनी डाउट नहीं ना? यानी आपके जो तीनों सर्कल दिए गए थे उसमें से पहले दूसरे का आपको त्रिज्या दिया गया था, थर्ड वाले का नहीं दिया गया था, निकालना था, सो मैंने निकाल दिया, ठीक है। किसी को कोई डाउट, एनी डाउट नहीं ना? तीसरे क्वेश्चन पे चलें। देखो भैया बाबू, तीसरा क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा, ये होमवर्क रहेगा। चौथा पांचवा हम आपको करवाएंगे जल्दी से ही, तुरंत फटाफट, चलो जल्दी करो। सभी साथी सेशन को लाइक कर दें तुरंत और अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाएं। और जो साथी अभी तक PVR study YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लें। अरे चाचा ये एड नहीं आ रहा है, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ो, चलो जल्दी चलो फटाफट।
कोई डाउट है तो बोलो फट से। चलिए अगला क्वेश्चन बस थोड़ी ही देर में आते हैं। क्वेश्चन कहता है कि किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास 80 सेंटीमीटर है। जिसके पास किताब नहीं है बताओ, किसके पास नहीं है भाई? सबके पास है ना? एनसीईआरटी किताब खोल लो, पेज नंबर 248। जिनके पास नहीं है वो ध्यान से सुने और लिखें, मैं धीरे धीरे बोल रहा हूं। किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास 28 सेंटीमीटर है। यदि कार का सॉरी यदि कार छाछठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, मतलब जो कार है वो 66 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से क्या है, दौड़ रही है, तो 10 मिनट में प्रत्येक पहिया जो है वो कितने चक्कर लगाती है। कहने का इनका ये मतलब है कि एक कोई कार है जिसकी पहिया है, समझ रहे हो, ये कार की क्या है, पहिया है। इसका कह रहा है कि व्यास 80 सेंटीमीटर है, यानी व्यास का मतलब ये ये लाइनें जो है कितना है भैया, पूरा पूरा ये 80 सेंटीमीटर है, समझ रहे हो। मतलब पूरा व्यास का मतलब जानते हो, वृत्त में ना इस परिधि को इधर से उधर मिलाने वाली रेखा व्यास कहलाती है, लेकिन केंद्र से होकर जानी चाहिए। कह रहा कार जो है 66 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है, तो ये बताओ कि प्रत्येक 10 मिनट में ये जो पहिया है वो कितना चक्कर लगाएगी, क्योंकि पहिया जब कार चलेगी तो घूमेगी ऐसे ऐसे घन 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 ना। हम्म चलो लिखो, कुछ चीजें यहाँ पे लिखो पहले, इंपॉर्टेंट जो भी चीजें आपके लिए दी गई हैं लिखो। इसमें स्पीड दी है, लिखो स्पीड, स्पीड मतलब चाल आ, कितना है 66 किलोमीटर पर आवर। समय दिया है, समय मीन्स टाइम, टाइम कितना है, प्रत्येक 10 मिनट बोल रहा है ना, तो आप लिख लो 10 मिनट। और क्या दिया इसमें, देखो अब हम दूरी निकाल लेंगे, अभी हमें इसमें दूरी तो पता है नहीं, तो दूरी क्या हो जाएगा, डी इक्वल यानी दूरी, दूरी बराबर चाल गुणे समय, यस इंटू टी यानी स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितना है, 66 है ना, 66। टाइम कितना है, टाइम देखो टी का मान कितना है, जरा सोचो एक मिनट के लिए भाई। देखो एक चीज समझो, टी का मान जो है वो आ, किसमें दिया है, मिनट में दिया है ना। आपको पता है इसको घंटे में बदलेंगे तो कितने घंटे आएंगे, क्योंकि ये किलोमीटर प्रति घंटे में है तो आप इसे मिनट में नहीं रख सकते हो। तो बेटा देखो एक मिनट में आप सबको पता है कितने घंटे होंगे, एक बटा साठ घंटे होंगे। हाँ जानते हो कि नहीं? अरे भाई ये जानते हो एक घंटा बराबर साठ मिनट होता है, तो एक मिनट बराबर एक बटा साठ घंटा होता है। हाँ तो इस तरह से क्या करोगे, दस मिनट बराबर दस गुणे एक बटा साठ घंटा, जीरो जीरो कट गया, यानी दस मिनट में एक बटा छह घंटे होगा, तो यहाँ पे एक बटा छह रखोगे, कितना रखोगे, एक बटा छह, ठीक है। तो बाबू ये कट जाएगा, आपका डी आएगा ग्यारह किलोमीटर, यानी दूरी कितना है, ग्यारह किलोमीटर है, ठीक है।
समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं किसी को? ये चीज याद रखना जो इधर साइड समझाया हूं। एक घंटा में साठ मिनट होता है तो एक मिनट में एक बटा साठ घंटा होता है। इस तरह से दस मिनट में एक बटा छह घंटा होगा, ठीक है। अब नीचे लिखो, चूंकि दूरी किलोमीटर में आई, वो तो मैं कर दिया ना, दूरी किस में आई, किलोमीटर में आई। कार का जो टायर है उसका व्यास सेंटीमीटर में है, इसलिए हम इसे सेंटीमीटर में बदल लेंगे। अब समझ रहे हो, हमें कार के टायर का चक्कर निकालना है तो हम क्या करेंगे, इसे सेंटीमीटर में बदल लेंगे। तो बाबू ये बताओ, एक किलोमीटर में कितना सेंटीमीटर, ये तुम्हें याद रहना चाहिए। एक किलोमीटर में एक लाख सेंटीमीटर होता है, एक लाख में पांच जीरो होता है, समझ रहे हो? हम्म, तो ये ग्यारह के बाद में आप पांच ही शून्य लगा दोगे, ये क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर, यानी जो दूरी थी वो ग्यारह लाख सेंटीमीटर थी। समझ गए ना? देखिए पहले हमें यहाँ पर निकालना था दूरी, और हमें यहाँ पर एक चीज किलोमीटर पर घंटे में था, दूसरा मिनट में था, तो हमने इसे एक राशि में बदल लिया, सबको घंटे में बदल लिया। हाँ, चाहे तो हम किलोमीटर प्रति घंटे को मिनट प्रति सेकंड में बदलते तो थोड़ा लंबा हो जाता, तो मैंने इसको इसमें कन्वर्ट किया तो हमारा ये सीधा सीधा आ गया किसमें, किलोमीटर में। अब चूंकि हमें जो निकालना लास्ट में फाइंड करना है वो सेंटीमीटर में है, इसलिए इसे हम दोबारा फिर से क्या करेंगे, अब सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। ओके, अब हमें निकालना है पहिए का नंबर ऑफ रेवोल्यूशन, जिसे बोलते हैं कार की पहिए का क्या, चक्कर। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, समझो यहाँ पर लिखो भाई, लिखो फटाफट नीचे लिखो। चलो, कार की प्रत्येक जो पहिया है, कार की प्रत्येक पहिया दस मिनट में कुल दूरी लिख देता हूं। देखिए ये चीज जो मैं हिंदी में लिखा हूं बच्चों, इसे इंग्लिश में भी समझ लीजिए आप लोग। आ, कार का टायर प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगी बराबर, यानी कार का जो टायर है प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगा, उसका सूत्र क्या होगा, जितनी कुल दूरी होगी और एक चक्कर में तय दूरी। समझ रहे हो, कार का टायर प्रत्येक दस मिनट में एक चक्कर लगाएगा, कुल दूरी अपान एक चक्कर में तय दूरी। इसको इंग्लिश में लिखोगे number of revolution equal, number of revolution equal total distance, total distance upon distance in one revolution, distance in one revolution. तो वन रेवोल्यूशन का मतलब जान रहे हो, टायर का जो सरकमफ्रेंस है, इसकी जो परिधि है वही इसका वन रेवोल्यूशन होगी, ठीक है। ए यानी कि एक चक्कर में कितनी दूरी तय करेगा ये टायर, जितना इसका परिधि है एक चक्कर में ये उतनी ही दूरी जाएगा। अगर बड़ा सा टायर होता है तो एक चक्कर में ज्यादा दूर जाएगा, छोटा फटा पहिया है एकदम तो एक चक्कर में थोड़ा दूर खिसक पाएगा। इसीलिए देखे होंगे जिन गाड़ियों के टायर बड़े बड़े होते हैं वो धीमे दिखाई पड़ती चल रही फिर भी तेज चलती हैं, और छोटे पहिया वाली जो है ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, है ना।
तो लिख लो इनको, क्या करोगे? लिखो। टोटल डिस्टेंस कितना था बाबू? ग्यारह हज़ार था अभी अभी आप देखे हो। सॉरी, ग्यारह हज़ार नहीं, ग्यारह लाख सेंटीमीटर था। हाँ? और एक चक्कर में तय दूरी मैंने आपको बताया कि जितना इसकी परिधि होगी, परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर तो सारा मान रख दो। टू इंटू पाई पाई का मान बाईस बटा सात रख दो, आर आर मतलब रेडियस। रेडियस देखो बाबू, अगर ये 80 सेंटीमीटर इसका व्यास है तो इसकी जो त्रिज्या होगी वो 40 होगी, वो तुम्हें पता है। इसको अब हमें हल करना है, हम इधर साइड में ला करके हल कर लेते हैं। ध्यान दो, इसको मिटाएँगे, ठीक है, समझ रहे हो ना भैया? चलो इसको मिटाओ फट से। इसको आपको हल करना बहुत ही मतलब एक प्रकार से मजेदार लगेगा। देखो कैसे, मैं तरीका बताता हूँ। आप हाई स्कूल में पहुँचे हो ना, अब बेसिक तो आपको सीखना नहीं बहुत, अगर आपको बेसिक नहीं आता तो आप PVR study app download करके पहले बेसिक जाके सीख लो। हाई स्कूल में पहुँचे हो तो चलो हाई स्कूल की बात करें। ये आपका सेवन का ऊपर मल्टीपल हो जाएगा, तो ये ग्यारह लाख गुणे सेवन, नीचे आपका ये बाईस दूना चौवालीस, कितना हो जाएगा? बाईस दूना चौवालीस ना, करके देख लो चाहे तो आप लोग। हाँ, तो ये चौवालीस गुणे चालीस हो जाएगा, लेकिन आप मल्टीपल करके बड़ा नहीं करोगे, गुणा करके कभी बड़ा नहीं किया जाता इसको, ठीक है। हल करना है, आगे बराबर लगा लो। देखो इनका मल्टीपल करके बड़ा ना करो, इनको ऐसे रहने दो। Two into twenty two into four zero forty. अब इनको हल कर लो सीधा सीधा। आ, देखो इनको ग्यारह से काटो तो ग्यारह कम ग्यारह, ये आपके पाँच जीरो है ना, तो आपके जितने भी जीरो हैं आप इनको सारे जीरो को साइड में लिख लो। एक काम करो उसके पहले, हाँ लिख लो फिलहाल पाँच जीरो तीन चार पाँच, एक जीरो से एक जीरो आप काट दो, ठीक है। हमने ग्यारह से काटा बाबू तो ग्यारह दूना ये बाईस हो जाएगा, ठीक है, दो दूना चार और ये चार चौक सोलह, ये आपका हो गया दस हजार, सत्तर हजार हो जाएगा। कितना हो जाएगा? सत्तर हजार और ये सोलह। इनको भाग कर लो, आपको भाग करना आता है ना, भाग करके देखो सोलह चौका चौसठ कितना जाएगा, सोलह चौका चौसठ बचेगा ये छः और ये हो जाएगा साठ। तो साठ में सोलह का भाग कितनी बार जाएगा भाई, सिक्सटीन थ्री जा कितना होगा, फोर्टी एट, सोलह चौका चौसठ ज्यादा हो जाएगा, हाँ तो तीन बार जाएगा, तीन बार जाएगा तो आपको पता है सोलह तीन अड़तालीस, बचेगा बारह और वो हो जाएगा एक सौ बीस, यानी आपका तिरालीस पचहत्तर आएगा फाइनल में। भाग करना तुम्हें आता है, कर लेना। तिरालीस पचहत्तर क्या आएगा, चक्कर, यानी कार का जो टायर है वो प्रत्येक दस मिनट में चार हजार तीन सौ पचहत्तर चक्कर लगाएगा, ठीक है। ये आंसर हो गया बाबू। कार का जो टायर है वो प्रत्येक दस मिनट में चार हजार तीन सौ पचहत्तर चक्कर लगाएगा, यानी नंबर ऑफ रेवोल्यूशन जो होगा टायर का कार के टायर का, वो 4375 होगा। 12.1, 12.1 का लास्ट क्वेश्चन पांचवा नंबर हम देखेंगे सबसे पहले, ठीक है। आ, सभी बच्चे कक्षा 10 की एनसीईआरटी किताबें लिए हो, लिए हो ना? क्वेश्चन सुन लीजिए, लास्ट का, एकदम लास्ट का क्वेश्चन है। कह रहा है निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए तथा अपने उत्तर का औचित्य दीजिए, यानी आपको करेक्ट आंसर फाइंड करना है और फिर उसका रीजन भी बताना है, ठीक है। चलिए आगे क्या कहता है, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है, यदि एक सर्कल का जो एरिया है और उसका पेरीमीटर दोनों नंबर में इक्वल हो तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? समझ रहे हो, ये ऐसा बोल रहा है कि इसका परिमाप यानी जो पेरीमीटर है वो इसके क्षेत्रफल यानी एरिया के इक्वल हो गया, मतलब ये है दिया है, तो इसकी रेडियस क्या होगी, त्रिज्या क्या होगी, ये क्या करना है, निकालना है। ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है 2 मात्रक है, पाई मात्रक है, 4 मात्रक है या 7 मात्रक है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है 2 मात्रक है, यानी 2 यूनिट इसका आंसर होगा। कैसे, देखो मैं बताता हूं, समझो। आ, कह रहा है कि एरिया और पेरीमीटर इक्वल है ना, हम चलो इक्वल कर देते हैं, ठीक है। भैया हो, जो पेरीमीटर यानी परिमाप का सूत्र होता है वृत्त का 2 पाई आर होता है, क्षेत्रफल का पाई आर स्क्वायर होता है, ये आप जानते हो फार्मूला। हम्म, इसमें से आप अगर एक काम करो, आ, पाई से पाई को कैंसिल कर दो तो आपका टू आर इक्वल आर बचेगा ना, और इस आर को आर इंटू आर कर सकते हो, आर को आर इंटू आर कर सकते हो स्क्वायर को ना, दो बार है ना, इसमें से एक आर से एक आर कट जाएगा तो दो बराबर आर, यानी आपका रेडियस कितना आ गया, 2 यूनिट आया, बोलो आया कि नहीं? तो ये आपका फाइनल खत्म हो गया।